सो अलो फेंट्स में रणाना कुछ कर यह है नथिंग का एक टूली वायलेस एयर फोन नथिंग इयर स्टिक और आज के इस वीडियो में लोग देखेंगे नथिंग एयर स्टिक का सेट अप एंड फीचर्स जो भी आपको नथिंग फोन मिलता है साथ ही सेट अप एंड फीचर करके इसके साउंड क्वालिटी एंड टच कंट्रोल को कस्टमाइज कर सकते हैं तो वह सारा कुछ लोग इस वीडियो में देखेंगे और पिछले एक सब्ता से जो हम नथिंग के इस एयर स्टिक को यूज कर रहे हैं तो हम अपना रिव्यू आपके साथ शेयर करेंगे इसक ड्यस्तिक से मिलता है ऑगर करेंगे इसके रहे हैं यहां से पोरा आपको कारवत करके यहां पर की यहां निगाल सकते हैं उपर के पड़र एक्स चार्जिंग पॉर्ट मिल जाता जिसके तुरू आप नथिंग को रिसेट कर सकते हैं सबसे पहले देख लेते हैं कि नथिंग का यह जो एर स्टिक है ना यह लास्ट कनेक्टेड या लास्ट पेर डिवाइस से कितना क्विक्ली कनेक्ट होता है तो यहाँ पर हम phone 1 के साथ pair करना है वो दिखाने के लिए हमको इसको reset करना होगा reset करने के लिए आपको button मिल जाता है तो इसको जो है ना आपको यहाँ पे open state में रखना है और यहाँ पे आपको यह button 10 second तक present hold करके रखना है और 10 second के बाद जो है आपको इसके बाद आप एक बार box को close कर दीजेगा अब आपको इसको अपने nothing phone 1 के साथ pair करना है तो just box को आपको रोटेट करना है मतलब इस तरीके से open करना है और आपको अपने nothing phone 1 के close रखना है यहाँ आपको इस तरीके का आपको complete customization का option मिलता है और आपको इस तरीके से शो करेगा इसकी उपर अगर आप लॉंग करेंगे तो भी आप जो है ना equalizer के help से sound को customize कर सकते हैं अपने according next यहाँ पर आपको option मिलता है gesture control का तो left ear bird में आपके पास चार option है double press का triple press का present hold का and double present hold का तो फिलालिया पर double present hold जो है वो blank है इन चार gestures के अलावा आपको single press पर भी track पर जा सकते हैं अगर आप left ear phone पे present hold करते हैं तो आप volume down कर सकते हैं और double present hold फिलाल यहाँ पर blank है tap करके जो है ना यहाँ पर हम voice assistant जह हो assign कर देते हैं इसी तरीके से यह जो तीन gesture control पहले से आपको assign मिलता है इसको भी अगर आप customize करना चाहते हैं तो tap करके आप जो भी functions available है वो customize कर सकते हैं change कर सकते हैं next यहां से back जाते हैं तो right ear birds के लिए आपको gesture control मिल जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं double press and triple press का gesture control है वो same ही है left ear bird के जैसा but right ear bird पे present hold करके आप volume increase कर सकते हैं और double present hold यहाँ पे blank है तो यहाँ पे भी हम voice assistant जो हो assign कर देते हैं इसके लावा nothing ear stick के साथ आपको in ear detection का feature मिल जाता है जिसको आप यहां से enable कर सकते हैं तो अगर आप इसको enable रखते हैं और आपने nothing ear stick पे कोई भी music प्ले कर रहे हैं और अगर आप इसको अपने कान से निकालते है ना करेंगे फिर यहां पर आपको find my ear birds का option मिलता है इसके उपर अगर आप टैप करते हैं तो left and right ear birds पे एक हलका सा sound प्ले कर सकते हैं तो यह जो find my ear birds की तुरू आप sound play कर सकते हैं यह तभी काम करेगा या इसकी तुरू आप तभी अपने earphones को find कर पाएंगे जब ambient noise काफी कम हो या फिर आपका earphone डेस्क पर रखा हुआ हो विकॉज अगर यह तक्या के नीचे होगा आप अपने bed के नीचे गिरा दी है तो हमको नहीं लगता है कि sound के थुरू आप अपने earphone को find कर पाएंगे इसके लगा यहां पर आपको AAC codec को on off करने का option option मिल जाता है phone calls के लिए enable disabled करना हैπο immigrants करना वो सारो option आपको यहां पर मिल जाता है साथ ही आप पर अब टैप करेंगे तो नथिंग एर स्टिक के लिए अगर कोई प्डेट आया होगा तो वह आप यहां पर चेक कर सकते हैं इसके लब नथिंग के इस एर स्टिक को अगर आप अपने फोन वन के साथ यूज कर रहे हैं तो आपको इस तरीक है एक बैटरी लेवल प्रिटर मिलता इस तरीके का अब जैसे कि आपको बनाये है और अपको यह यहां पर फ्रेइक में करें पह तो एपले यहां पर यहां पर help करतें करें तो इसनल Spider रख यूजिक जो प्ले होने लाएगा अगर हम यहां पर डबल टैब करते हैं तो हम next track पर switch कर सकते हैं easily and काफी अच्छे से यह work करता है अगर हम triple tap करते हैं तो हम previous track पर इस तरीके से switch कर सकते हैं यहाप अगर हम right earphone पे present hold करके रखते हैं तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से volume हम increase कर सकते हैं अब यहां पे हम right earphone use कर रहे हैं जो भी controls हम आपको बता है single press का double press का यह triple press का वो right earphone as well as left earphone के लिए same है बट यहां पे अगर हम left earphone में press and hold करके रखते हैं तो यहां पे हम volume जो है वो down कर सकते हैं और आप देख सकते हैं इस तरीके से volume decrease हो रहा है तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से voice assistant जो वो pop-up कर जाता है next यहां पे अगर हम बात करते हैं call control का तो किसी भी earphone पे आपको single tap करना है and आप call को answer कर सकते हैं फिर single tap करके आप call को end कर सकते हैं and अगर आपको call को reject करना है तो किसी भी earphone पे आप double tap करेंगे and आप call को reject कर सकते हैं so अभी आप देख सकते हैं कि यह जो मेरा nothing ear stick है यह मेरी is nothing phone 1 के साथ already connected है अब इसको अगर हमको दूसरे device के साथ connect करना है तो यहां पे जो आपको button मिलता है इसको आपको 3 second तक present hold करके रखना है आप देख सकते हैं कि यहां से यह disconnect हो गया disconnect होने के बाद यह automatically pairing mode में आ जाता है और जो भी nearest device होगा उसमें आपको इस तरीके का एक pop-up देखने के लिए मिल जाएगा यहां पर connect के उपर tap करेंगे और आपको एक app download के लिए option देखने के लिए मिलेगा या फिर आपको notification नहीं चाहिए तो आप यहां पर don't allow पर tap कर सकते हैं फिर यहां पर आपको start के उपर tap करना है इसके बाद इनका एक improvement program है आप यहां पर later के उपर tap कर दीजेगा फिर यहां पर allow to continue कीजेगा यहां पर आपको nearby devices का permission देना होगा allow करना होगा इसको यहां पर आप देख सकते हैं कि automatically यहां पर ear stick जो है वो detect हो गया है तो इसके उपर आपको tap करना है और उसके बाद आपको यहां पर setup device की उपर tap करना है फिर यहां पर आपको nothing ear stick का जो भी controls है ना उनके बारे में बताए जाएगा आपको next next पर tap करना है and that's all की उपर tap करना है आपका ear stick जो है वो आपके एक non nothing android phone के साथ easily connect हो जाएगा अब यहां पर आपको home page पर जो है ना left right ear phones का and charging case का battery percentage दिख जाएगा फिर यहां पर आपको equalizer पर tap कर सकते हैं present hold and double present hold का जो भी functions है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा यहां से आप customize कर सकते हैं इसके लाव कुछ non customizable function भी है single press में play pause कर सकते हैं music को इसके लाव को answer कर सकते हैं call को cut कर सकते हैं यहां पर आगर हम right ear phone पर tap करते हैं यहां पर आप right ear phone का जो controls है वो customize कर सकते हैं एक बार जो controls आप app से set कर देंगे ना जब आप अपने ear stick को किसी दूसरे phone के साथ connect करेंगे ना तो भी वो controls as it is रहेगा जब तक आप यहां से इसको reset नहीं करते हैं next यहां पर corner में आपको setting का icon मिल जाता है यहां से आप in ear detection को enable disable कर सकते हैं और हमको लगा था कि low latency mode सिर्फ nothing phone 1 के साथ ही काम करेगा बट यहां पर low latency mode का support मेरे Samsung S20 FE 5G के साथ जब हम connect की हैं तो यहां पर भी हमको देखने के लिए मिलता है अब यह low latency mode कितना effective है वो हम लोग वीडियो में आगे देखेंगे find my earbuds का option आपको यहां पर भी मिल जाता है तो यहां से भी आप उस सरीके का sound play कर सकते हैं जैसा हम आपको वीडियो में already दिखा चुके हैं firmware update के उपर tap करके यहां से आप जो भी update आएगा nothing ear stick के लिए वो check कर सकते हैं install कर सकते हैं and device को unpair करना है तो यहां पर आप forget के उपर tap कर सकते हैं जो touch controls है वो nothing phone 1 के साथ जैसा था वैसा ही किसी भी और android phone के साथ या फिर iphone के साथ आप use करते हैं तो वैसा ही controls आपको देखने के लिए मिलेगा कुछ कुछ dust चिपकता है और जब आप इसको rotate करेंगे तो यह dust अंदर के साइड में चला जाता है और फिर यह transparent area धीरे धीरे गंदा होने लगता है so long time में हो सकता है ना कि यह transparent वाला area है यह धीरे धीरे काफी गंदा हो जाएग यह अंदर से scratches आ जाए इसमें इसके लाव अगर हम इस earphone की key specification का बात करें तो 12.6 mm का driver यूज किया गया है Bluetooth version 5.2 है charging case के साथ जो box पे mentioned आपको 29 hour का battle life मिल जाएगा और हम जितना इसको use किये ना तो हम पूरा case का जो battle life है उसका experience तो आपके साथ नहीं share कर सकते हैं exactly but earphone में आपको 60-70% volume पे 6-7 hour का battle life easily मिल जाता है और यह ear stick IP54 water and dust resistant rating के साथ आता है बहुत अच्छा rating नहीं है पानी में आप इसको डुबा नहीं सकते हैं बट हलका फुलका अगर पानी पड़ता है या sweat से इसको कोई problem नहीं होना चाहिए और इस ear stick को use करते हो जो ना sweating का कोई chance नहीं है because इस ear stick का grip इतना अच्छा नहीं है कि अगर आप high movement activity कर रहे है work out कर रहे है या running कर रहे है तो आप इस earphone को use कर पाएंगे silicon ear tips रहता है ना तो एक अच्छा ear grip जो हो फील होता है तो वह भी आपको इसमें नहीं मिलेगा बट silicon ear tips होने का disadvantage यह रहता है कि एक pressure जैसा create हो जाता है और long session में वह बहुत जादा comfortable नहीं होता है इस earphone का जो ear grip है यह अलग-अलग ear के साथ vary कर सकता है मेरे कान में यह काफी comfortably fit हो जाता है light movement में movie देखते समय या फिर घर में कुछ भी activity करते समय easily मेरे कान से यह बाहर नहीं निकलता है नेक्स यहाँ पर अगर हम बात करते है nothing ear stick के sound quality का sound quality हमको काफी impressive लगा bass में आपको काफी premium मिल जाता है काफी अच्छा treble मिल जाता है इसके अलवा जो instrument separation है वो काफी अच्छा है vocals काफी clear है काफी अच्छा loud है यह मतलब high volume पे भी distortion हमको feel नहीं हुआ और साथ ही आपको customization का option भी मिल जाता है nothing x application में जहां से आप अलग-अलग presets को use कर सकते हैं अगर आपको bass boosted sound चाहिए या फिर treble boosted sound चाहिए या फिर vocals clear चाहिए या फिर आप sound को जो है ना equalizer में customize भी कर सकते हैं नेक्स यहाँ पर अगर हम बात करें nothing ear one के mic के quality का तो अब आप यह जो मेरा voice सुन रहे हैं यह nothing ear stick के mic से ही record हो रहा है receiver end पे जो मेरा voice record होता है call recording हो आपके साथ share कर रहे हैं तो आपको idea लग जाएगा किसका mic quality कैसा है हम already इसका mic quality सुन रखे हैं और हमको काफी अच्छा लग हम आपके साथ screen पे share कर रहे हैं अब final conclusion अगर हम आपके साथ share करें तो यह nothing का ear stick truly wireless earphone हमको बहुत value for money नहीं लगा हम इसको 6700 rupees में sale में card offer लगा के लिए थे normally यह जो हैं आपको 7500 rupees से लेके 8500 rupees के बीच में मिलता है और इस price point पे नहीं आपको इसमें wireless charging का support मिलता है नहीं कोई dual pairing जैसा आपको यहाँ पे feature मिलता है नहीं कुछी तरीका कोई active noise cancellation वाला feature मिलता है जबकि nothing कहीं जो पहला TWS earphone था nothing ear one उसमें आपको wireless charging का support मिलता था और व बस यह lipstick वाले design के लिए तो definitely यह earphone हमको बहुत value for mine लगा बट कुछ कुछ अच्छा भी है इसमें जैसे अगर आपको एक non silicon ear tip वाला earphone चाहिए एक on ear type का earphone चाहिए अगर आपका earphone का usage का जो session होता हो बहुत लंबा होता है तो definitely यह आपको comfortable feel होगा इसके लावा sound quality में हमको क compromise नहीं लगा इसमें but nothing का एक step हमको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा कि nothing ear stick को जो है na nothing force करने का कोशिश करें consumer के उपर because nothing ear one जो की इससे पहले launch हुआ था वो जादा value for money था और उसको nothing discontinue कर दिये even आप उसको nothing के website से भी purchase नहीं कर सकते flip card पे भी वो आपको देखने के कीजिएगा चानल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते नेक्स वीडियो में बाबाए जय हिंद